जब कभी कम टाइम कम मेहनत में दाल चावल के साथ कुछ चटपटा टेस्टी खाने का मन करे तो आप एक बार इस तरीके से मसाला आलू ज़रूर बनाएं। आप इसे कम टाइम कम मेहनत में बना सकते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगेंगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए मसाला आलू बनाना हम शुरू करते हैं। हमें 250 ग्राम जितना आलू लेना है। आप छोटा वाला आलू भी ले सकते हैं। इसे धो लेना है। अभी हमें इसे डाल देना है कुकर में। इसमें हमें डाल देना है एक गिलास जितना पानी। कुकर का हमें ढक्कन लगा देना है। इसे तीन विसिल आने तक पकाना है। इतने देर में आलू पक जाते हैं। कुकर का प्रेशर निकल चुका है। अभी हमें आलू से छिलके को हटा लेना है। इसे हमें कट कर लेना है। इसे हमें थोड़े बड़े-बड़े पीसेस में काटना है। अगर आपका छोटा वाला आलू रहेगा तो उसे आप नहीं काटिएगा, उसे आप फॉक से थोड़ा-थोड़ा उसमें होल कर दीजिएगा, जिससे मसाले का जो फ्लेवर है आलू के अंदर तक आ जाएंगे, तब खाने में ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं आलू कट चुके हैं। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है पैन को। इसमें डाल देना है तेल। मैं लगभग तीन चम्मच जितना तेल डाल रही हूँ। वन फोर छोटी चम्मच हमें डाल देना है जीरा को। वन फोर छोटी चम्मच हमें डाल देना है सौंफ। सौंफ ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इन दोनों को हल्का ब्राउन होने देना है। दोनों ब्राउन हो चुके हैं। आधा छोटी चम्मच हमें डाल देना है तिल को। तिल का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, तो तिल को ज़रूर डालें। तिल क्रैक्स हो चुके हैं। तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देना है। आप हरी मिर्च को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए आलू को। आलू डालते के साथ ही हमें इसमें मसाले डालना है। वन फोर्थ छोटी चम्मच हमें डाल देना है हल्दी पाउडर। वन फोर्थ छोटी चम्मच हमें डाल देना है लाल मिर्च पाउडर। वन फोर्थ छोटी चम्मच हमें डाल देना है जीरा पाउडर। आधा छोटी चम्मच हमें डाल देना है garam masala powder. अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं आधा छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ। एक चम्मच हमें डाल देना है kasuri methi को हल्का क्रश करके डालिएगा, इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है आलू में। अभी हमें इसे मिक्स कर लेना है। आपके पास अगर kasuri methi ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे मसाले और नमक हर एक जगह मिक्स हो जाएं। अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। हमें इसे ढक ढक कर भुनना है धीमे धीमे हीट पर। अभी हमें पैन का ढक्कन लगा देना है। थोड़े थोड़े देर में हमें पैन का ढक्कन हटाना है और इसे हमें चलाना है। इसे हमें लगभग तीन से चार मिनट के लिए लो हीट पर भुनना है।
अभी वापस हमें पैन का ढक्कन लगा देना है। इसे भूनते हुए लगभग चार मिनट हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं आलू का जो कलर है वो चेंज हो चुके हैं, ये अच्छे से भून चुके हैं। मसाले का फ्लेवर आलू के अंदर तक आ चुके हैं। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। आप इसे दाल चावल के साथ सर्व करें, पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा रेसिपी आपको कैसा लगा। Thank you for watching.